अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे और अच्छे होंगे। ये वर्ड हमने बहुत पहले, मैं भी सुनता था, आप भी सुनते होंगे। ये है हमारे सोहेल अहमद जी का तकिया कलाम, जो अपनी चैनल पे बोला करते थे, पुरानी वाली चैनल पे, जिसका नाम था Budgies and trader something कुछ नाम था, जो डिलीट हो गई थी। तो क्यों डिलीट हुई थी उनकी चैनल, वो आज हम बात करेंगे और आप लोगों को एजुकेट करेंगे। और क्यों YouTube इतनी सारी चैनल उड़ाता है और क्यों पाकिस्तान के अभी जो सेलिंग के चैनल है या पाकिस्तान के जो चैनल है वो नहीं उड़ रहे हैं और इंडिया के चैनल उड़ रहे हैं, उसके लिए हमने पिछला वीडियो बनाया था, आई बटन क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। तो मैं कहूंगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपके पांच सब्सक्राइबर हैं या पांच लाख है, because pet category में कोई भी टेक्निकल जानकारी नहीं देता है, तो मैं देता हूं, तो आपको ये हेल्पफुल रहेगा। और वीडियो को ध्यान से पूरा सुनिएगा बिना स्किप किए, तो आपको समझने को मिलेगा। अब दोस्तों, सोहेल अहमद जो टीवी जो है वो पहले तो बजीज की इंफॉर्मेशन देते थे, और बजीज जो है वो कॉमन पाले जाने वाला बर्ड है, तो सभी लोग जो है सोहेल अहमद जी का वीडियो देखते थे, मैं भी देखता था, सीखने को बहुत कुछ मिलता था उसमें से, तो मैं उनका वीडियो देखता था। लेकिन सडनली उन्होंने जो है वो मार्केट्स के वीडियो बनाने स्टार्ट किए। अब मार्केट्स के वीडियो बनाना स्टार्ट किया, उसमें कोई प्रॉब्लम थी नहीं, भले मार्केट के आप लोग वीडियो बनाए, मैंने भी मार्केट से ही बनाया, वीडियोस बनाए, लेकिन उनकी गलती ये हो गई, मैंने तब जब चैनल डिलीट हुई उसके बाद इंडिया की कई चैनलों ने अपने कंटेंट सिलेक्ट ऑल करके डिलीट किए और मैंने नहीं किए। इसी का फायदा मुझे मिला कि मेरी जो ग्रोथ है वो बाकी चैनलों से ज्यादा रही और मैं पेट गुरु को हंड्रेड के पहुंचाने में बहुत कामयाब रहा, क्योंकि मैंने रिस्क लिया उस टाइम पे, क्योंकि मैं पॉलिसी जानता था। तब YouTube की पॉलिसी अलग थी, आज अलग है, इसलिए सेल वाले चैनल डिलीट हो रहे हैं, वो भी हम बात करेंगे, वो हम नेक्स्ट एपिसोड में बात करेंगे कि पॉलिसी में क्या चेंज हुआ जिसकी वजह से आज चैनल डिलीट हो रहे हैं और पहले चैनल डिलीट नहीं हो रहे थे, उस पर हम नेक्स्ट एपिसोड में बात करेंगे। लेकिन आज सोहेल अहमद जी का जो Budgies Parrot and traders वाली चैनल डिलीट हुई उसके बारे में बात करते हैं। तो हालांकि उन्होंने इंफॉर्मेटिव वीडियो बना रहे थे, वहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन मार्केट के वीडियो बनाने जब स्टार्ट किए तो उनकी ग्रोथ बहुत जल्दी हुई। वो पहले दो लाख ढाई लाख पे थे, लेकिन वो साढ़े सात लाख पे फटाफट पहुंच गए, ठीक है। तो अब इसमें यह हुआ, उनकी गलती, मैंने उनको मेल भी किया था लेकिन उन्होंने मेरे मेल का रिप्लाई नहीं किया। मैंने उनकी गलती आइडेंटिफाई की थी कि उनकी चैनल क्यों उड़ी, और मुझे कहीं से वो इंफॉर्मेशन भी मिल गई कि उनकी चैनल कैसे उड़ी। वो वीडियो जब मार्केट के बना रहे थे ना, तो वो हेडिंग एक ही तरीके के लगा रहे थे, लालू खेत मार्केट ग्यारह पांच दो हजार सत्रह, फिर ग्यारह पांच के बाद जब सत्रह पांच आएगी वो लगा रहे थे, वो सेम टू सेम वर्डिंग होते थे, उसमें सिर्फ एक ही वर्ड डिफरेंस होता था, वो होता था डेट। तो अगर आप भी मार्केट के वीडियो बना रहे हैं, अगर आप भी ऐसी गलती कर रहे हैं, तो आपकी चैनल भी कभी भी उड़ सकती है। तो आप पूछेंगे इसमें गलत क्या है? इसमें गलत है YouTube की पॉलिसी।
YouTube की एक पॉलिसी कहती है स्पामिंग पॉलिसी। स्पामिंग पॉलिसी मतलब एक ही टॉपिक पे बार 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 वीडियो बनाना। मतलब मैं सिर्फ संडे मार्केट के वीडियो बनाऊं, हर बार लिखूं अहमदाबाद संडे मार्केट ये तारीख का, अहमदाबाद संडे मार्केट ये तारीख का, तो वो स्पामिंग हो जाता है। क्यों? आप टाइटल से स्पामिंग कर रहे हैं, आप वीडियो से भी स्पामिंग कर रहे हैं, एक ही चीज दिखा रहे हैं भाई, एक ही चीज का कंटेंट YouTube कितनी बार सर्व करेगा, एक ही चीज तो है दिखाने के लिए। तो वो उसमें कोई क्रिएटिविटी भी नहीं हुई, ना उसमें कुछ नया हुआ, ना टाइटल में, ना थंबनेल में, ना डिस्क्रिप्शन में। तो YouTube ऐसी गलती को दो बार अलाउ करता है। मतलब आपको कहता है किसी भी टॉपिक पे आप दो बार वीडियो बना सकते हैं। जैसे अगर संडे मार्केट का वीडियो बनाना है तो आप रेगुलर बना सकते हैं, लेकिन सेम टाइटल के साथ, सेम थंबनेल के साथ, ये सेम थंबनेल तो नहीं, मतलब सेम टाइटल के साथ या सेम टॉपिक पे आप दो बार मैक्सिमम वीडियो अपनी चैनल पे बना सकते हैं। तीसरी बार आप सेम टू सेम बनाएंगे तो हो सकता है वो स्पामिंग में चला जाए। ठीक है, ये हो गया अलग-अलग टाइम पे। लेकिन सोहेल अहमद जी ने क्या किया, एक ही लाइन में वीडियो बनाए। उनका पी-, तीन कंटिन्यूअस वीडियो जो है वो, आ, स्पामिंग कर रहे थे, जिसमें लालू खेत मार्केट का वीडियो आया आज, दो दिन के बाद भी लालू खेत मार्केट का वीडियो आया, उसके दो दिन बाद भी लालू खेत मार्केट का वीडियो आया, और सिर्फ डेट, डेट जो थी वो चेंज थी। तो कंटिन्यूअस तीन बार एक ही वीडियो डाला, जिसकी वजह से स्पामिंग हुई। और स्पामिंग अगर आइडेंटिफाई हो जाती है तो YouTube चैनल डिलीट करता है, वापस नहीं देगा। इस केस में कोई भी तरीके की रियायत नहीं है और YouTube आपको वापस चैनल नहीं देगा। तो ये सोहेल अहमद जी की गलती हुई थी। मैंने उनको मेल भी किया था, लेकिन मेल का उन्होंने रिप्लाई नहीं किया। I think बहुत सारे मेल आते होंगे तब, तो मुझे छोटे इंसान को कहाँ से वो रिप्लाई कर पाएंगे। वो आज भी मेरे से माशाल्लाह बहुत आगे हैं और काफ़ी अच्छे वीडियोस बनाते हैं वो। तो ये गलती हुई, तो इसमें क्या करें, कैसे करें? अब आप बोलेंगे अज्जू भाई प्रॉब्लम तो आपने बता दी, सॉल्यूशन क्या है? तो मैं कहूंगा बैक टू बैक वीडियोस ना बनाएं एक ही चीज के, बैक टू बैक नहीं, अभी एक महीने में बनाए या, आ, हर दो महीने तीन महीने पे बनाए, या फिर बनाए तो कोई टेंशन नहीं है, लेकिन उसको कुछ क्रिएटिव करें। जैसे मैं फॉर एग्जांपल लूँ कि लालू खेत मार्केट में जाएं तो इस बार बजीज को हाईलाइट करें कि बजीज प्राइस और budgies, uh, mutations at Lalu Khet market, भले उसमें मार्केट पूरा दिखाए लेकिन फोकस आप बजीज पे रखें ज्यादातर, और वीडियो बना दे और डेट डालना है डाल सकते हैं, जून मंथ का ये सब, तो नाम आपका अलग हो गया कि भाई यहाँ बजीज जो है लालू खेत मार्केट में उस पर फोकस है। फिर भले तू दूसरा वीडियो जो आप डाल रहे हैं वो पिजियंस पे डाल रहे हैं, भले ही उसका तीसरा जो वीडियो आप जो डाल रहे हैं वो बड़े बर्ड्स पे डाल रहे हैं, मकाउस पे डाल रहे हैं या अफ्रीकन ग्रे पे डाल रहे हैं कि या हेंटेम बर्ड्स पे डाल रहे हैं, जो भी वहां पर अवेलेबल है।
तो इस तरीके से करने से स्पामिंग नहीं होती, बिकॉज आपके टॉपिक अलग हो जाते हैं, ठीक है, आपका बेस जो है वो अलग हो जाता है, तो इसको स्पामिंग नहीं कह सकते। इसको अगर कोई रिपोर्ट भी करेगा तो भी डिलीट नहीं होगा। और हाँ, पिछले वीडियो में हमने रिपोर्टिंग के ऊपर बात की, तो हाँ, इनकी चैनल भी डिलीट होने में शायद हो सकता है, मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन शायद हो सकता है किसी ने रिपोर्टिंग की रखी हो, कर रखी हो, और उनके नसीब खराब के जब उनकी चैनल रिव्यू में आई और उनको स्पामिंग किसी की मिली। कुछ लोगों को रिपोर्टिंग में पता नहीं चलता, वो अंड संड क्या करते हैं, रिपोर्ट में जाके कोई भी रिपोर्ट का बटन दबा देते हैं, स्पाम दबा देंगे, डेंजरस दबा देंगे। तो जिस पॉलिसी के लिए दबाया है और वो गलती आप अगर कर लेंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम तो बनती है, ठीक है। तो इस तरीके का काम नहीं करना है। इवन दो इंफॉर्मेटिव चैनल जो लोग बना रहे हैं, जैसे बजीज को समर में क्या खिलाएं, तो इसको भी थोड़ा घुमा के फिर सेकंड टाइम या थर्ड टाइम वीडियो बनाएं। अगर सेम टू सेम टाइटल में आपने सोचा पिछली बार तो मेरे को 5 लाख व्यूज मिले थे, इस बार सेम टाइटल से बनाता हूं, चल जाएगा, दो बार है तो चल जाएगा, लेकिन तीसरी बार सेम टाइटल से बनाएंगे तो हो सकता है स्पामिंग पॉलिसी में आप आ जाएं, ठीक है। तो थोड़ा कुछ अलग करिए, कुछ अलग वे में उसका टाइटल रखिए, थंबनेल रखिए, डिस्क्रिप्शन रखिए, बोलने का अंदाज रखिए, रिप्रेजेंटेशन अलग रखिए कि ऐसे जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ ऐसे सिंपल कभी बोल के बता दिया, कभी बजीज के ऊपर रख के बना दिया, कभी बजीज आ रहे हैं, पिक्चर्स आ रहे हैं, सब कुछ मिक्सर एडिटिंग करके बना दिया। तो YouTube ये चाहता है, YouTube चाहता नहीं है कि सेम टू सेम एक ही चीज आप रिपीट करते रहे। तो ये हो गया दोस्तों स्पामिंग पॉलिसी के ऊपर। तो ये गलती की वजह से 7.5 लाख वाली चैनल डिलीट हुई थी और लोगों में खलबली मची थी। तो ऐसी ही अब जो जो चैनल डिलीट हुई हैं उनका मैं रिव्यू करता जाऊंगा और बताऊंगा, और मेरी चैनल का भी मैं खास करके बताऊंगा मेरी चैनल क्यों डिलीट हुई, किसने डिलीट करवाई, वो भी आने वाले दिनों में जानने को मिलेगा। तो बने रहिए। अगर आप एक पेट ट्यूबर हैं और पेट कैटेगरी में काम करना चाहते हैं तो इन्फॉर्मेटिव यही पेट गुरु अज्जू भाई पे मिलेगी, बिकॉज चैनल डिलीट होने का दर्द मैं जानता हूं, ठीक है। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं एपिसोड आप लोगों को अच्छा लगा होगा और इससे आप लोगों को काफी हेल्प मिलेगी। तो देखते रहिए पेट गुरु, स्टे ट्यून।